बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायके में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की Recipe बहुत ही स्पेशल होने वाली है। यहाँ पे हमने 3-4 टेबल स्पून ली है कुकिंग ऑयल के। इसमें हमने जो chicken की हड्डियाँ हैं उनको ऐड कर देना है। एक्चुअली आज मुझे काफ़ी सारा बोनलेस chicken चाहिए था तो ये सारी हड्डियाँ बच गई थी, तो बहुत ही शानदार Recipe मेरे ज़हन में आई। इंशाअल्लाह आपको मज़ा आ जाएगा आज की Recipe का और आप कहेंगे एंड पे किस Recipe की थी तो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। तो यहाँ पे हमने हड्डियों को पकाना है, साथ ही इसमें लहसुन ऐड कर देंगे 12 से 15 जवे और इन हड्डियों की हमने करनी है अच्छी भली भुनाई। तो यहाँ पे एक दालचीनी का टुकड़ा, 2 लौंग और एक मोटी सारी काली इलायची ऐड कर देंगे। ये लें जी, इनकी खुशबुएँ बहुत शानदार काम करेंगी। और एक तेज़ पात हम ऐड करेंगे, ये लें, इसको हम बहुत ही प्यार से इस तरह से फोल्ड कर देते हैं ताकि भुनाई में हमें प्रॉब्लम ना आए। ठीक हो गया। अब हाई फ्लेम के ऊपर इन हड्डियों को हम पकाते जाएंगे और साथ ही साथ इसमें कुछ मसाले भी ऐड कर देंगे ताकि Recipe बहुत ही मज़ेदार हो सके। तो यहाँ पे कुछ हमारे पास हरे मसाले हैं। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये है हमारे पास प्याज, एक बड़े साइज़ का प्याज लिया हमने बड़ा सा काट के। यह है टमाटर, एक बड़े साइज़ का टमाटर, और ये है हरी मिर्चें मोटे वाली, मैंने 2 ली थी हरी मिर्चें, ठीक है। और ये है एक गाजर, आप रेड वाली येलो वाली जो भी अवेलेबल हो ऐड कर दे। तो ये इसमें वेजिटेबल ऐड कर दी हैं। अब हम करेंगे इन सभी चीज़ों की मिल मिला के अच्छी तरह से भुनाई और आपको यहाँ पे बहुत ही शानदार किस्म की खुशबू आना शुरू हो जाएगी chicken की हड्डियों से। तो यहाँ पे ये देखें, अब इसमें कुछ खुश्क मसाले भी ऐड कर देंगे साथ ही साथ। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे नमक जाएगा 1 टीस्पून और अगली चीज़ हमारे पास हल्दी हाफ टी स्पून ऐड करेंगे। यह हमारे पास लाल मिर्च हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून इसमें हम काली मिर्च ऐड कर देंगे। चलें जी, अब करते हैं इसकी पकाई। बहुत ही खूबसूरत शानदार से इसका कलर आ जाएगा। तो ये लें जी, तकरीबन यहाँ पे आपने कोई 12 से 15 मिनट की भुनाई करनी है, ठीक है। यहीं पे सारा टेस्ट जो है वो डेवलप होगा आज की Recipe का और एंड तक आपको मज़ा आएगा। चलें जी, हमने इसकी की है अच्छी भली सी भुनाई। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर हम ऐड करेंगे पानी। तो यहाँ पे मैं इसके अंदर 1.5 से 1.75 गिलास पानी ऐड कर रहा हूँ। अगर आपने इसको ऐसे ही पकाना है तो आपने कम से कम इसको 30 से 35 मिनट पकाना है। अगर आपने इसको प्रेशर कुकर में पकाना है तो आपने 12 मिनट की इसको सीटी लगानी है, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको कढ़ाई में ऐसे पकाएंगे, एक दफ़ा इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और इसी दौरान अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को सब्सक्राइब किया करेंगे। आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से भी इनाम होता है, और अगर कर दिया है तो thank you so much. तो यहाँ पे मैंने 30 से 35 मिनट पकाया इसको और इससे जो हड्डियाँ हैं अच्छी तरह से इनका रोगन यानी बाहर निकल चुकी है, टेस्ट बाहर आ चुका है, सब्जियाँ सॉफ्ट हो चुकी हैं। यहाँ पे खूबसूरत सा एक बॉल लेंगे और यहाँ पे हम इसको स्ट्रेन कर लेंगे। यखनी सारी जो है वो हम नीचे निकाल लेंगे और ये जो वेजिटेबल्स हैं इनका क्या करना है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ये भी इसी Recipe में यूज़ होंगी। तो ये वाली जो हमारी शानदार सी यखनी है ये तैयार हो चुकी है, इसको साइड पे कर देते हैं। आगे Recipe में हम इसको यूज़ करेंगे। ये देखें, इसकी खुशबू यकीन करें टोटली डिफरेंट है जो नॉर्मली हम यखनी बनाते हैं, बहुत ही शानदार ये। यहाँ पे chicken की हड्डियाँ जो है हम साइड पे कर देंगे, ये हमें नहीं चाहिए। खड़े मसाले भी इसमें निकाल लेंगे और उसके बाद ये जो बाकी वेजिटेबल्स बचेंगी हम एक दफ़ा चम्मच से चेक कर लेंगे कहीं इसके अंदर कोई हड्डी तो नहीं है। तो हमने बड़ी बड़ी हड्डियाँ ऐड की थी, वो आराम से निकल गई।
चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इन वेजिटेबल्स को हम ब्लेंड कर लेंगे अच्छे से। अब खूबसूरत सी कढ़ाई लेंगे, इस सभी यखनी को हम कढ़ाई के अंदर ऐड कर देंगे। अभी बहुत ही मज़ेदार काम होने वाला है। अच्छा ये जो घी है ना, ये तरी है, ये बहुत कीमती है, आपने एक भी कतरा ज़ाया नहीं होने देनी, इसका ही सारा फ्लेवर और टेस्ट है, ठीक है। चलिए जी, हाई फ्लेम के ऊपर पकाई करेंगे। थोड़ी सी यखनी मैंने बचा ली थी साइड पे, इसके अंदर हमने ऐड करना है मैदा। मैदा इसमें तकरीबन हाफ कप जाएगा। अच्छे से आपने इसको मिक्स कर देना है, ठीक है। अगर आप गर्म यखनी में ऐड करेंगे तो ये मिक्स नहीं होगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम करेगा, तो यहीं पे बाहर हमने इसमें ऐड कर लिया है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे हाई फ्लेम के ऊपर हम इसके अंदर ये मैदे को जो हमने मिक्स कर दिया था ऐड करेगा। ये यहाँ पे गाढ़ापन करने का हमारा जो एजेंट है उसका काम करेगा, इससे ये ओवरऑल Recipe गाढ़ी हो जाएगी, ठीक है। मिक्सिंग करेंगे और इसी दौरान ये वेजिटेबल्स जिनको हमने अच्छे से ब्लेंड कर लिया था ऐड कर देंगे और हाई फ्लेम के ऊपर हम इसको पकाएंगे, इसको थिक करेंगे, ठीक है। अच्छी तरह से हम इसको गाढ़ा करेंगे। ये देखिए बहुत ही शानदार तरीके से खुशबुएं यहाँ पे बहुत ही शानदार आ रही है। अब आपको बताऊंगा कि इसको आपने सेव कैसे करना है, ठीक है। तो इसको एक खूबसूरत सी प्लेट लेंगे, उसमें ग्रीस करके हम इसको ऐड कर देंगे। फिर आपने इसको स्टे देना है 4 से 6 घंटे का फ्रिज में, उसमें ये हार्ड हो जाएगी। शानदार किस्म के chicken cubes हमारे तैयार हैं, जो मार्केट में आपको 2 नंबर मिलते हैं, जिसमें सारा उन्होंने चाइनीज़ साल्ट यानी कि जीनोमोटो ऐड किया होता है, जो कि बिल्कुल भी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। उसके बगैर शानदार है। इसको आपने स्टे दे देना थोड़ा सा, तो ये मैंने थोड़ी देर स्टे दिया। अभी बाद में आप इसको फ्रीज़ कर लें, फ्रीज़र के अंदर रख लें और 2 से 3 माह ये बिल्कुल ख़राब नहीं होती। इस तरह से हम इसको सेव कर लेंगे। जब कोई दाल बनानी हो, पुलाव बनाना हो, उसमें यूज़ कीजिए। दुआ में याद रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ijaz Ansari की इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।